हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में एक्सरसाइज 1.3 का क्वेश्चन नंबर 4 स्टार्ट करेंगे। इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, हमें सारे सबसेट्स, जितने भी सेट्स गिवन हैं उसके सारे सबसेट्स लिखने हैं। अब आपको दो चीज़ें पता होनी चाहिए। पहली चीज़, किसी भी सेट का सबसेट्स क्या होते हैं, दो सेट, दो सबसेट्स तो हमेशा रेडी होते हैं, that is phi and itself. यहाँ पर कोई भी सेट गिवन है उसके दो सबसेट्स तो पक्का होंगे, फाई और इटसेल्फ। ना सी फर्स्ट पार्ट देखिए, इसमें एक सिंगल एलिमेंट है, तो जब हम इसके सबसेट्स लिखना शुरू करते हैं, सारे पार्ट्स के हम सबसेट्स लिखेंगे। जो फर्स्ट पार्ट है उसके कौन कौन से सबसेट्स हैं, सबसे पहले तो आपको जब स्टार्ट करना है सबसेट्स लिखना तो फाइव से स्टार्ट करना है। यहाँ पर हमेशा याद रखना कि कर्ली ब्रैकेट्स नहीं डालने हैं। फाइव का मतलब ही नल सेट होता है। इसमें आपको यहाँ पे जब आप सबसेट्स लिखते हैं ये अपने आप में एक सेट है, ठीक है, तो कर्ली ब्रैकेट्स नहीं डालने हैं। पहला सबसेट आपका इसका हो गया फाइव। अब हम क्या करते हैं, दूसरा सबसेट इटसेल्फ, क्योंकि इसमें एक ही एलिमेंट है, तो इसके जो अगर एक ही एलिमेंट है किसी भी सेट के अंदर तो उसके दो सबसेट्स बनेंगे, फाई एंड इटसेल्फ। आगे जब हम दो एक से ज़्यादा एलिमेंट्स होंगे तो और क्लियर हो जाएगा कि सबसेट्स और कैसे बनाने होते हैं। ना सेकेंड पार्ट में देखिए दो एलिमेंट्स आ गए। सबसे पहला सबसेट आपको फाइव तो लिखना ही लिखना है, फिर वन बाय वन, एक पहले एक एलिमेंट से सबसेट बनाएंगे, ए ले लिया, then B और then दोनों। तो पेयर वाइज मतलब पहले जो भी जितने भी एलिमेंट्स हैं पहले एक एक करके आप सेट बनाएंगे, फिर पेयर वाइज सेट बनाएंगे एंड then itself. Clear? तो यहाँ पे जब हम लास्ट सेट लिखेंगे, दोनों को पेयर वाइज लिखेंगे तो वो इटसेल्फ आ जाएगा, तो हमारा वहाँ पे सबसेट खत्म। अब नेक्स्ट पार्ट में देखो तीन एलिमेंट्स आ गए, तीन में और क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। सबसे पहला सबसेट हमें फाइव तो लिखना ही लिखना है, फिर one by one, one two three है तो पहले वन का एक सेट बनाएंगे, टू से बनाएंगे, थ्री से, सिंगल सिंगल हमने सारे सबसेट्स बना लिए। उसके बाद हम पेयर वाइज वन टू, दो दो एलिमेंट से हम सबसेट क्रिएट करेंगे, वन थ्री then to three. देखो पेयर वाइज हमने सारे एलिमेंट्स ले लिए और अब तीनों को इकट्ठे, तो आपका आ जाएगा वन टू थ्री।
इसका जज करने का एक बहुत अच्छा तरीका है, जो भी सेट है जिसके आपको सबसेट्स बनाने हैं उसमें कितने एलिमेंट्स हैं आप देख लीजिए, उसके सबसेट्स कितने बनेंगे। एक फॉर्मूला होता है number of elements in the subsets, कितने जो सबसेट्स होंगे वो उसमें कितने एलिमेंट्स आएंगे, टू रेज टू पावर जितने यहाँ पर एलिमेंट्स हैं। आपका फॉर्मूला क्या होता है, two raise to power n. Basically power set के में एलिमेंट्स ढूंढने का होता है, वो सेम ही है, जितने सबसेट्स आते हैं उनमें एक सेट डाल देते हैं, that is a power set. अब कितने सबसेट्स बनेंगे, यहाँ पर एक एलिमेंट है तो two raise to power one, यहाँ पर two raise to power one two, तो देखिए दो ही सबसेट्स बने। यहाँ पर अगर ये फॉर्मूला देखते हैं हम two raise to power two, तो आंसर इज फोर। तो इस सेट के कितने सबसेट्स बनेंगे, फोर, वन टू थ्री फोर, चार ही बन रहे हैं। इससे आपको आइडिया आ जाएगा हाँ कुछ मिस नहीं हो रहा। अब यहाँ पर देखिए तीन एलिमेंट्स हैं, अगर मैं इसको जजमेंट करूँ two raise to power three that is two two ज़ा फोर टू ज़ा एट, तो यहाँ पर देखिए एट ही एलिमेंट्स बन रहे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो आपने सारे सबसेट्स लिख चुके हो। अब लास्ट वन आपका आता है फाइव। अब फाइव देखिए, फाइव का मतलब है कि उस सेट में कुछ नहीं है, खाली सेट है, तो उसके कितने सबसेट, जो खाली सेट होता है उसके सबसेट कितने होते हैं, एक ही, दैट इज फाइव, क्योंकि वो इटसेल्फ भी हो गया। अब कोई खाली सेट है तो उसके आप पेयर वाइज तो बना ही नहीं सकते, दैट मीन्स उसमें एक ही एलिमेंट आएगा। और इस वाले फॉर्मूले से फिर से हम जजमेंट कर लेते हैं। अब यहाँ पर खाली एलिमेंट कुछ भी नहीं है, जीरो, उस सेट में कितने एलिमेंट्स हैं, जीरो। तो अगर मैं ये फॉर्मूला अप्लाई करती हूँ two raise to power zero that is one, तो देखो एक ही सबसेट बना हुआ है उसमें, दैट इज फाइव। तो को, अगर कोई आ, सेट आपका एम्प्टी सेट है, <coughs> नल सेट है, तो उसके कितने सबसेट बनेंगे, एक ही सेट सबसेट बनेगा, that is five. I hope ये सबसेट सबको सब समझ में आया होगा कि हम कितने एलिमेंट्स हैं तो कितने सबसेट्स हम बना रहे हैं, किस तरीके से बना रहे हैं। ये बहुत इजी तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। उसको अच्छे से अगर आप वीडियोस को देखेंगे शुरू से लेकर एंड तक तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। Thank you.